महिला पहलवान Vinesh Phogat हो या हरियाणा की महिला कोच या फिर दिल्ली की महिला आयोग की अध्यक्षा, इनके आंसुओं को किसने देखा और कितना महसूस किया दिल से। महिला पहलवान विनेश के आरोपों के जवाब में Brij Bhushan Sharan क्या कह रहे हैं कि अगर मैं मुंह खोलूंगा तो सुनामी आ जाएगी। और विनेश क्या झूठे आंसू बहा रही है? अगर विनेश बोली तो क्या भूचाल नहीं आएगा? और आ भी चुका है। सारा देश इस मुद्दे पर विनेश और अन्य महिला पहलवानों के साथ खड़ा है। क्यों जांच के बहाने मामले को लटकाने और भुलाने की कोशिश की जा रही है? वैसे महिला खिलाड़ियों से दुराचार पहले भी होता आया है और छेड़छाड़ भी, लेकिन जिस तरह से ये मुद्दा महिला पहलवानों ने उठाया उससे ये साबित होता है कि अब पानी सर से ऊपर हो गया है, यानी बर्दाश्त के बाहर। विनेश ने एक साल पहले अपनी मां को बताया, जैसा कि महावीर फोगाट कह रहे हैं। आमतौर पर कोई भी बेटी पहले अपनी मां से ही ऐसे दुख साझा करती है, फिर भी ये दुख कम नहीं हुआ बल्कि बढ़ता ही गया, जो उसे जंतर मंतर पर बैठकर सारे देश को सुनाना पड़ा। वैसे महिला मुक्केबाज Mary Kom भी ऐसी छेड़छाड़ की शिकार हुई है, लेकिन वे अनजान लोग थे। Mary Kom तो विनेश के दर्द को समझ पाएंगी। इस तरह Actress Meghna Malik ने भी एक बार चंडीगढ़ प्रेस क्लब में बताया था कि जब वे सोनीपत में छात्रा थी और कॉलेज के लिए साइकिल पर जाया करती थी, तब उन्हें भी प्रिंसिपल की बेटी होने के बावजूद रास्ते में परेशान किया जाता था। ऐसा न केवल महिला खिलाड़ियों को सहना पड़ता है, बल्कि एक्ट्रेस भी इस तरह के मामलों की शिकार होती है। महिला कोच ने जब से खेल मंत्री संदीप सिंह के खिलाफ मोर्चा खोला है, तब से उसे ही निशाने पर रखा जा रहा है। एक महिला अधिकारी कह रही है कि जो बाल कलर करवाने वाली लड़कियां हैं, इनसे तो दुष्कर्म होना ही चाहिए। कितना शर्मनाक बयान है। महिला कोच का ये भी कहना है कि मुख्यमंत्री ने बात तक नहीं सुनी, आज तक निष्पक्ष जांच के लिए खेल मंत्री का इस्तीफा तक नहीं लिया गया। मामले में अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसी तरह तीसरा मुद्दा चर्चा में है दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्षा स्वाति मालीवाल का। रात को महिलाओं की सुरक्षा की जांच करते समय एक कार वाले ने स्वाति को न केवल गंदे इशारे किए बल्कि कार से घसीटा भी। अब भाजपा सांसद मनोज तिवारी इसे पब्लिसिटी स्टंट कह रहे हैं। ये भी कह रहे हैं कि ये स्टिंग फर्जी है। ये है पुरुष मानसिकता। जैसे कभी स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव ने रेप की घटना पर कहा था कि ऐसी छोटी मोटी शरारतें बच्चे करते ही रहते हैं, और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला ने ऐसी घटनाओं के पीछे युवतियों के छोटे कपड़े पहनने को दोष दिया था। ये सब पुरुष मानसिकता के उदाहरण कहे जा सकते हैं। क्या महिला को अपने ऊपर हो रहे ऐसे घिनौने दुराचार का मुद्दा सार्वजनिक नहीं करना चाहिए?
यदि करती है तो महिला कोच को मकान मालिक भी अभद्र शब्दों से संबोधित करने लगता है। क्या विनेश महिला कोच या स्वाति के आरोप झूठे हैं? क्या इन्हें कोई हक नहीं है अपनी बात रखने का? क्या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देने वाले महापुरुष भी ऐसा ही समझते हैं? क्या इन्हें बेटियों को बचाने आगे नहीं आना चाहिए? कब तक उनका इंतजार करेंगी बेटियां? बेटियों को निर्भया होने की जरूरत है, क्योंकि कोई कृष्ण इस कलयुग में उनको बचाने नहीं आएगा। ANV News के लिए कमलेश भारतीय की ये खास रिपोर्ट।